प्रश्न नौ, किसी व्यवसाय में तीन व्यक्ति ए, बी एवं सी हिस्सा लेते हैं। कुल पूंजी का नौ बटा बीस भाग ए ने लगाया तथा इसका सात बटा बीस भाग बी ने। सी ने कुल पूंजी का कितना भाग व्यवसाय में लगाया? यदि सी द्वारा लगाई गई पूंजी सात हजार रुपया हो तो व्यवसाय की कुल पूंजी कितनी है? तो लिखेंगे हम, माना कि माना कि व्यवसाय व्यवसाय की कुल पूंजी बराबर एक्स रुपया। तो क्या पूछ रहा है हमसे कि व्यवसाय की कुल पूंजी कितनी है, तो उसको एक्स रुपया मान लेंगे। ठीक है, कुल पूंजी को हम एक्स मान लेंगे। अब लिख रहा है कि कुल पूंजी का नौ बटा बीस भाग ए ने लगाया, तो लिखेंगे यहाँ पे ए द्वारा ए द्वारा लगाया गया ए द्वारा लगाया गया पूंजी बराबर तो कुल पूंजी का नौ बटा बीस भाग यानी हो जाएगा नौ बटा बीस एक्स रुपया। ठीक है, देखिए कुल पूंजी कितना है, एक्स माने हैं, तो कुल पूंजी का नौ बटा बीस भाग ए लगाया है पूंजी, तो नौ बटा बीस और एक्स को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ बटा बीस एक्स रुपया, यानी ए द्वारा लगाया गया पूंजी हो गया नौ बटा बीस एक्स, क्योंकि कुल पूंजी का नौ बटा बीस भाग है, तो कुल पूंजी है एक्स, तो एक्स और नौ बटा बीस को गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ बटा बीस एक्स रुपया। अब लिखेंगे बी द्वारा और बी द्वारा बी द्वारा लगाया गया पूंजी, तो बी कितना लगाया है, सात बटा बीस भाग, देखिए कह रहा है कि सात बटा बीस भाग बी ने, तो सात बटा बीस एक्स हो जाएगा रुपया, ठीक है। तो बी जो है कुल पूंजी का सात बटा बीस भाग लगाया है, तो कुल पूंजी कितना है, एक्स है, तो सात बटा बीस और एक्स को गुना कर देंगे तो हो जाएगा सात बटा बीस एक्स रुपया बी द्वारा लगाया गया पूंजी। तो ए का पूंजी है नौ बटा बीस एक्स, बी का पूंजी है सात बटा बीस एक्स। तो सी कितना लगाया है, तो लिखेंगे अतः सी द्वारा, सी द्वारा लगाया गया पूंजी बराबर, सी द्वारा लगाया गया पूंजी बराबर हो जाएगा एक्स माइनस एक्स माइनस नौ बटा बीस एक्स जोड़ सात बटा बीस एक्स। देखिए सी द्वारा लगाया गया पूंजी कितना हो जाएगा, कुल पूंजी कितना है, एक्स है, कुल पूंजी को हम एक्स माने हैं और ए लगाया है नौ बटा बीस एक्स पूंजी, बी लगाया है सात बटा बीस एक्स, तो दोनों को अगर जोड़ करके एक्स में से यानी कुल पूंजी में से घटा दें, ए जितना लगाया है बी जितना लगाया है, उन दोनों को जोड़ देंगे ए बी को और उसको कुल पूंजी में से घटा देंगे तो निकल जाएगा कि सी कितना लगाया है, क्योंकि तीनों मिल करके लगाया है। तो अब इसको हल कर लेते हैं, तो आ जाएगा सी द्वारा लगाया गया पूंजी, तो एक्स माइनस हो जाएगा, यहाँ पे बीस लघुत्तम लेंगे तो नौ एक्स प्लस सात एक्स, नौ एक्स प्लस सात एक्स हो गया, तो आ जाएगा एक्स माइनस नौ सात सोलह, यानी सोलह बटा बीस एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे बीस लघुत्तम लेंगे, बीस लघुत्तम लेंगे तो बीस गुना एक्स, बीस एक्स माइनस सोलह एक्स, बीस लघुत्तम ले लिए हैं तो बीस एक्स माइनस सोलह एक्स कितना आ गया, चार बटा बीस एक्स। देखिए बीस में से सोलह घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, चार, यानी चार बटा बीस एक्स। चार से पाँच काट, चार से बीस काट देंगे पाँच बार में, चार पचे बीस, यानी कितना आ गया एक बटा पाँच एक्स, एक बटा पाँच एक्स रुपया। तो सी कितना लगाया है, एक बटा पाँच एक्स रुपया लगाया है।
ठीक है, सी कितना लगाया है, एक बटा पाँच एक्स रुपया, यानी कुल पूंजी का एक बटा पाँच भाग लगाया है। देखिए कुल पूंजी है एक्स और सी लगाया है एक बटा पाँच एक्स रुपया, यानी कुल पूंजी का कितना हो गया एक बटा पाँच, क्योंकि कुल पूंजी को एक्स माने हैं और इसका आया है एक बटा पाँच एक्स, यानी एक बटा पाँच भाग जो है सी लगाया है। तो एक उत्तर हमारा आ चुका है एक बटा पाँच। अब क्या करेंगे यहाँ पे, तो लिखेंगे अब प्रश्न से, प्रश्न से, तो प्रश्न में कह रहा है कि यदि सी द्वारा लगाई गई पूंजी सात हजार रुपया हो, तो देखिए प्रश्न से कह रहा है एक बटा पाँच एक्स बराबर लिख लेंगे सात हजार। क्यों लिखेंगे, क्योंकि सी जो है, सी द्वारा लगाई गई पूंजी दिया हुआ है रुपया में सात हजार रुपया, और हम निकाल चुके हैं कि सी एक बटा पाँच एक्स रुपया लगाया है। ये देखिए समीकरण से हम निकाल चुके हैं कि सी जो है एक बटा पाँच एक्स रुपया लगाया है, और यहाँ पे पैसा भी दिया हुआ है कि सी जो है सात हजार रुपया लगाया है, तो दोनों को बराबर कर देंगे। ठीक है, तो एक्स का मान यानी कुल पूंजी ज्ञात हो जाएगा। तो एक्स बराबर कितना आ गया, अतः एक्स बराबर सात हजार गुना पाँच, यानी कितना आ गया सात पचे पैंतीस हजार, पैंतीस हजार रुपया। सात हजार को पाँच से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा पैंतीस हजार। तो एक्स हम क्या माने थे, कुल पूंजी। तो अब हम लिखेंगे अतः, अतः सी, अतः सी कुल पूंजी का, सी ने कुल, सी ने कुल पूंजी का एक बटा पाँच भाग लगाया। देखिए पूछ रहा है कि सी ने कुल पूंजी का कितना भाग लगाया, तो लिख देंगे एक बटा पाँच भाग लगाया, क्योंकि सी कितना लगाया है एक बटा पाँच एक्स रुपया। ठीक है, तो एक्स क्या है, कुल पूंजी है, यानी कुल पूंजी का एक बटा पाँच भाग लगाया है। तो ये आ गया इसका उत्तर पहला का। तो सी ने कुल पूंजी का एक बटा पाँच भाग लगाया और व्यवसाय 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 की कुल पूंजी, व्यवसाय की कुल पूंजी बराबर हम एक्स माने थे तो एक्स बराबर कितना आ गया? पैंतीस हजार। ठीक है, एक्स बराबर देखिए कितना आया है, पैंतीस हजार। तो व्यवसाय की कुल पूंजी को एक्स माने थे तो एक्स बराबर आ गया पैंतीस हजार, यानी व्यवसाय की कुल पूंजी कितना हो गया, पैंतीस हजार रुपया। तो एक बटा पाँच और पैंतीस हजार, यही इसका उत्तर आ रहा है। ठीक है, तो सी जो है एक बटा पाँच भाग लगाया कुल पूंजी का और व्यवसाय की कुल पूंजी है पैंतीस हजार रुपया। तो इस तरह इस प्रश्न को हल करेंगे।